दोस्तों, आज का वीडियो सोशल एड वर्ल्ड पर। दोस्तों, इस वीडियो में आज आप देखोगे कि रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं और आईडी को एक्टिव कैसे कर सकते हैं और टास्क कैसे कंप्लीट करते हैं और जिसके बाद में पॉपअप अनब्लॉक कैसे करते हैं, कैसे करते हैं और जिसके बाद में आप per day view per day ad कैसे देखते हैं और आपकी एड देखने पर जो इनकम आप इनकम आपको प्राप्त होती है उसको आप बी टू आर में और बैंक में ट्रांसफर कैसे कर सकते हो। चलिए दोस्तों, इसी चीज को जानने के लिए देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। आइए दोस्तों, आपके व्हाट्सएप पे जैसे सोशल एड वर्ल्ड का जैसे ही आपके पास एक रजिस्ट्रेशन लिंक आता है दोस्तों, उस रजिस्ट्रेशन लिंक पे आपको क्लिक करना है, जैसे मैं कर रहा हूँ। दोस्तों, ये जैसे रजिस्ट्रेशन लिंक पे क्लिक करते हैं तो इसको क्रोम ब्राउजर में ओपन करना है। जैसे क्रोम ब्राउजर में ओपन करते हो तो आपका एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाता है दोस्तों। रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपकी स्पॉन्सर आईडी वहीं पर जो रजिस्ट्रेशन में लिखी है वही आ जाएंगी दोस्तों सेम। फिर आपके बाद फुल नेम लिखना है, फिर मोबाइल नंबर लिखना है, आपकी ईमेल आईडी लिखनी है और पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड। दोस्तों ध्यान रहे इसमें ईमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर बराबर सही होना चाहिए। जिसके बाद में आपका पासवर्ड बनाना है दोस्तों, आपको पासवर्ड बना लीजिए जो आपको याद रह सके। जिसके बाद सेक्स मेल हो तो मेल, फीमेल हो तो फीमेल। जिसके बाद में डेट ऑफ बर्थ और जिसके बाद में सिटी और सिटी के बाद में term and term and candidate लिखा है, उस पर डिब्बे पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ये आपको एक ग्रीन कलर का रजिस्ट्रेशन नो दिख रहा होगा दोस्तों, उस रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही इस रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हो दोस्तों, रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद में आगे नेक्स्ट इसका पेज ओपन होता है जहां पर आपको वेरीफाई पूछा जाता है। तो आपने इस पे जिस जो आपने मैसेज डाला है दोस्तों, जो आपने मोबाइल नंबर डाला है, उस मोबाइल नंबर पे आपके पास एक मैसेज आता है। उस मैसेज में उस कोड रहता है, वो कोड को उस इसमें डालना है। डालने के बाद में उसको वेरीफाई करना है। आप जैसे ही उसको वेरीफाई करते हो, वेरीफाई करने के बाद में आपका ये वाला पेज ओपन होता है दोस्तों। जैसे लॉगिन पर क्लिक करते हो, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में आपको मोबाइल नंबर और आपने जो पासवर्ड बनाया था उसको यहाँ लिखना है। अब जैसे ही इसमें एंटर करते हो, जैसे ही इसमें डालते हो पासवर्ड और आपकी यूज़र आईडी, मोबाइल नंबर आप जैसे ही डालते हो, पहला और दूसरा आपका पासवर्ड आप जैसे ही डालते हो वैसे आपको फिर लॉगिन करना पड़ता है। आप जैसे लॉगिन पर क्लिक करते हो, लॉगिन पर क्लिक आपका जो फर्स्ट वाला पेज ओपन होता है वो इस प्रकार होता है। यहाँ पर आपको एक स्टार्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। जहाँ पर आपको स्टार्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है उस स्टार्ट पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे स्टार्ट पर क्लिक करते हो वैसे आपके आपके पास नेक्स्ट ये वाला पेज ओपन होता है।
इस प्रकार का पेज आपके पास ओपन होता है। यहाँ पर आप देखिए टास्क वन, सबसे ऊपर लिखा है task one like Facebook page. तो दोस्तों इस पेज को लाइक करना है, फेसबुक वाले पेज को लाइक करना है। अब लाइक करने के लिए नीचे जो लाइक लिखा है उस लाइक पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने पर ये फेसबुक पेज पर आपके फेसबुक पेज पर ले जाएगा और फेसबुक पेज पर ले जाने के बाद वहाँ से आपको लाइक करना है। लाइक करने के बाद में दोस्तों इसको बैक करना है। बैक करने के बाद में आपने जहां से लाइक किया था वहां पर राइट का निशान हो जाता है, मतलब अपना फेसबुक पेज लाइक हो चुका है। जिसके बाद में उसके नीचे जो नेक्स्ट लिखा है आपको नेक्स्ट करना है। आप जैसे ही नेक्स्ट करते हो, नेक्स्ट करने के बाद में आपका इस प्रकार का पेज ओपन होता है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऊपर लिखा है टास्क नंबर दो, subscribe your subscribe YouTube channel. तो दोस्तों इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। उसके लिए नीचे जो यूट्यूब लिखा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। आप जैसे क्लिक करते हो ये आपके यूट्यूब वाले अकाउंट पे चला जाता है। जैसे आप यूट्यूब अकाउंट पे जाता है वहाँ पर सब्सक्राइब रेड कलर में लिखा रहता है, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में नोटिफिकेशन ऑन करना है, जिसके बाद में आपका ये पेज बैक लाना है। बैक लाने के बाद में आपका यूट्यूब पर यहाँ राइट का निशान लग जाता है, जिसके बाद में उसी के ठीक नीचे आपको ये मतलब अपना दूसरा टास्क कंप्लीट हो चुका है। जिसके बाद में तीसरा टास्क के लिए उसके नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दे रखा है दोस्तों, वे आप नेक्स्ट का ऑप्शन दे रखा है। आप जैसे ही नेक्स्ट का ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपका नेक्स्ट वाला पेज इस प्रकार से ओपन होता है। दोस्तों इस प्रकार से आपका पेज फ्लिप तीसरा टास्क ओपन होता है। यहाँ पर लिखा है task number three Flipkart app install. दोस्तों तीसरे टास्क में आपको फ्लिपकार्ट की ऐप को इंस्टॉल करना है, लेकिन याद रहे दोस्तों आपके मोबाइल में पहले से ही अगर फ्लिपकार्ट इंस्टॉल है तो दोस्तों उसको अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। अनइंस्टॉल करने के बाद में आपको फ्लिपकार्ट ऐप को इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के लिए दोस्तों यहाँ पर लिखा है फ्लिपकार्ट ऐप इंस्टॉल, उस पर क्लिक करना है आपको। आप जैसे ही क्लिक करोगे आपका पेज प्ले स्टोर पर चला जाएगा और वहां से आपको फ्लिपकार्ट को इंस्टॉल कर कर दोस्तों उसको ओपन करके देखना है। ओपन करने के बाद में बैक आ जाना है। आप जैसे ही बैक आते हो दोस्तों फिर आपके पास ये पेज रहता है, जिसके बाद में आपको यहाँ पर उसके नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दे रखा है दोस्तों। आप जैसे ही नेक्स्ट करते हो, नेक्स्ट करने के बाद में आपका नेक्स्ट वाला पेज इस प्रकार ओपन होता है। आपका नेक्स्ट वाला पेज इस प्रकार ओपन होता है।
दोस्तों इस इस पेज में आपको सबसे ऊपर लिखा है task number four, download B two R app. दोस्तों ये ऐप इसी सोशल एडवर्ड की दूसरी ऐप है दोस्तों। यहाँ पर इसको B two R app download करना पड़ता है। चौथा टास्क है दोस्तों, इससे रिचार्ज, बिल पेमेंट वगैरह बहुत सारी चीज़ से अपन कर सकते हैं। डीटीएच रिचार्ज बहुत सारे बहुत सारे ऑप्शन है दोस्तों इसमें। तो इसको बी टी बी टू are को इंस्टॉल करनी है। और दोस्तों आपने पहले से ही अगर बी टू आर ऐप को इंस्टॉल कर रखी हो तो उसको स्किप कर दीजिएगा, अगर नहीं करी हो तो दोस्तों आपको इस बी टू आर ऐप को इंस्टॉल करनी है। बी टू आर इंस्टॉल करने के बाद B two R download B two R app जहां पर लिखा है वहां पर आप जैसे क्लिक करते हो आपको ये पेज प्ले स्टोर में चला जाता है। प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों वहां से इंस्टॉल होता है। इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद वापस बैक आके आपको नेक्स्ट करना है। आप जैसे ही नेक्स्ट करते हो तो आपका पेज जो निस्ता जो आपका जो पेज है वो इस प्रकार से आपका पेज इस प्रकार से ओपन होता है। ये है टास्क नंबर फाइव दोस्तों, डाउनलोड ऐप। दोस्तों इस ऐप में आपके पास कोई भी ऐप आ सकती है डाउनलोड करने के लिए। जो पांचवा वाला टास्क है इसमें आपके पास कोई भी ऐप डाउनलोड के लिए आ सकती है दोस्तों। तो इसको डाउनलोड ऐप पर क्लिक करना है। आप डाउनलोड ऐप पर जैसे क्लिक करते हो, डाउनलोड ऐप के पास क्लिक करने के बाद में दोस्तों वही प्रोसेस होती है, प्ले स्टोर पर जाता है और ये ऐप डाउनलोड होती है, इंस्टॉल होती है। इंस्टॉल होने के एक दो मिनट इंस्टॉल होने के बाद में दोस्तों इसको ओपन कर लीजिएगा और ओपन करके एक दो मिनट तक, एक दो मिनट तक इसको देखिएगा। देखने के बाद में इसको आपको यहाँ दिख रहा होगा फिनिश टास्क। दोस्तों ये देखिए आपको ये फिनिश टास्क जो दिख रहा है, आप अगर फिनिश टास्क पे अगर क्लिक करते हो दोस्तों, जैसे ही आप क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद में आपके पास एक इस प्रकार का आइकॉन आपके पास आपके स्क्रीन पर आता है दोस्तों। दोस्तों आपका पेज इस प्रकार ओपन होता है। यहाँ पर दो ऑप्शन लिखे गए हैं, बैक और कंफर्म। दोस्तों कंफर्म आपको उसी टाइम करना है जब आपके पांच टास्क कंप्लीट हो चुके हो। दोस्तों अगर उसमें से अगर एक भी टास्क आपका अगर बाकी रहा हो तो उसको बैक करके आप उस टास्क को कंप्लीट कर सकते हो। दोस्तों अगर आपने बिगड़ टास्क किए कंप्लीट अगर किया है और कंफर्म करते हो तो दोस्तों आपकी आईडी ब्लॉक हो सकती है। इसी कारण पूरे पांचों टास्क को कंप्लीट करें। कंप्लीट करने के बाद में कंफर्म पर क्लिक करें। अब जैसे कंफर्म पर क्लिक करते हो दोस्तों तो आपके पास नेक्स्ट पे दोस्तों आपके पास इस प्रकार से पेज ओपन होता होगा। दोस्तों देखिए इसमें आपका नाम वगैरह सब आ गया, लेकिन दोस्तों देखिए नीचे एक ऑप्शन खुला है, ये पॉपअप इज ब्लॉकेड, तो दोस्तों इसको ऑलवेज करना है। अब ऑलवेज जैसे करते जैसे ही ऑप्शन आता है वहां पर आपको दोस्तों ऑलवेज करना है। अब जैसे ही ऑलवेज करते हो या किसी किसी हैंडसेट में ऑलवेज अगर ऑलवेज शो अगर नहीं आता है तो दोस्तों किसी के इसमें उसको ब्लॉकेट है, उसको ऑन करने के लिए यस या नो का ऑप्शन आता है दोस्तों, तो उसको यस करना है। और अगर आपके पास अगर यस नो का ऑप्शन नहीं आ रहा हो, आपके पास ऑलवेज शो का ऑप्शन आ रहा हो, तो दोस्तों आप ऑलवेज शो कर सकते हो, इससे पॉपअप अनब्लॉक हो जा हो सकता है। दोस्तों अगर उस किसी की इसमें ये भी ऑप्शन दोनों ऑप्शन नहीं आ रहे हो तो उसका एक ही तरीका है जो मैं आपको बता रहा हूं। तो दोस्तों चलिए देखते हैं। दोस्तों आपकी आईडी के ऊपर आप अगर ने, आपने अगर क्रोम पे अगर खोला होगा तो दोस्तों आपकी आईडी के ऊपर एक तीन बिंदु का निशान है जिसको मेनू बोलते हैं। दोस्तों वहां पर क्लिक कीजिए तीन बिंदु पर। तीन बिंदु पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों मेनू पर क्लिक करने के बाद में आप सेटिंग पर क्लिक कीजिए। आप जैसे सेटिंग पर क्लिक करते हो, सेटिंग पे क्लिक करने के बाद में आप थोड़ा नीचे जाइए, यहाँ पर देखिए साइट सेटिंग है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर दीजिए। आप साइट सेटिंग पे जैसे ही क्लिक करते हो, साइट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद में आपको ये पॉपअप वाला ऑप्शन आ जाता है। पॉपअप वाला ऑप्शन आने पर दोस्तों पॉपअप वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करते हो, मेरा शुरू से अलर्ट है दोस्तों, ऑन है, मैंने अब ऑफ कर दिया। दोस्तों इसको आप ऑन कर दीजिए। ऑन, ऑन करने के बाद में दोस्तों इसको बैक कर दीजिए। बैक करने के बाद में दोस्तों आपकी आईडी पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है दोस्तों, और आप इसमें आप एड देख सकते हो। आपकी आईडी अनब्लॉक, अनब्लॉक करने के बाद में दोस्तों आपका पेज इस प्रकार ओपन होता है। दोस्तों आप देखिए यहाँ पर जो तीसरे नंबर में पर डे का वर्क क्या करना है दोस्तों, पर डे का वर्क कोई भी नहीं करना है, थोड़ा सा आपको पाँच से दस मिनट का वर्क है, कैसे किया जाए दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हो टुडे एड स्टार्ट, तीसरे नंबर पे टुडे एड स्टार्ट लिखा है, वहाँ पर लिखा है सीन। तो दोस्तों मैंने एड देख लिए है, इस कारण से सीन दिखाई दे रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर पेंडिंग, पेंडिंग रह, लिखा रहता है। तो दोस्तों पेंडिंग, पेंडिंग क्यों लिखा रहता है, क्योंकि आप अभी एड देखना बाकी है। तो दोस्तों एड देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसके नीचे मोर इन्फो का ऑप्शन है दोस्तों, मोर इन्फो पे क्लिक करना है। अब जैसे मोर इन्फो पे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद में आपके पास ये ऐसे आ जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों जहाँ सीन लिखा है वहाँ व्यू लिखा रहता है, और जहाँ शेयर, शेयर्ड लिखा है वहाँ शेयर लिखा रहता है। इसको अगर सीन करते हो, इसको अगर व्यू करते हो तो दोस्तों आपका पेज इस प्रकार से ओपन होता है। एक दूसरा विंडो खुलता है, इस प्रकार से आपका वो पेज ओपन हो, हो जाता है। दोस्तों इस पेज को पूरी प्रोसेस होने दीजिएगा, जैसे होती है इसको बैक कर दीजिएगा। आप जैसे बैक करते हो जिसके बाद में इसको शेयर कीजिए। आपको इसको शेयर करना है आपकी फेसबुक आईडी पर, ऑटोमेटिक आपकी फेसबुक आईडी पर ले लेता है दोस्तों। उसको फिर पोस्ट करना है, फिर उसको पोस्ट करने के बाद में ऑटोमेटिक आपका पेज यहाँ पर आ जाता है। ऐसे ही पूरे के पूरे दोस्तों ये दस है, दस एड्स है, इनको व्यू और शेयर करना पड़ता है। पर डे का काम यही है। आप जैसे शेयर करते हो तो दोस्तों आपको पर का आपको पर डे का zero point one five dollar मिलता है इससे पर डे आपके देखने पर। दोस्तों बस यही था वीडियो। और दोस्तों इस सोशल एडवर्ड के पूरे दोस्तों सोशल एड वर्ल्ड की आपकी साइट इस प्रकार से ओपन होती है। आप यहाँ मैं आपको मेन मेन चीज़ बताता हूँ कि आप यहाँ से क्या क्या कैसे क्या कर सकते हो, बैंक में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हो, बी टू आर में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों उसके सबसे पहले आपको जो तीन लाइन ऊपर दे मेनू दे रखा है उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में आप डैशबोर्ड पे चेक कर सकते हो दोस्तों, जिसके बाद में आपकी प्रोफाइल है, प्रोफाइल भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। माई एड है, आप माई एड यहाँ से भी देख सकते हो दोस्तों। फिर जिसके बाद में आता है माई अकाउंट। आप जैसे ही माई अकाउंट पे क्लिक करते हो दोस्तों, जिसके बाद में आता है आपका ई वॉलेट। ई वॉलेट यहाँ पर बताया बताया गया है दोस्तों कि ई वॉलेट आपको यहाँ पर, जिसके बाद में B to R e wallet आपको कितनी इन्फॉर्मेशन है, कितनी क्या है, आप यहाँ से ट्रांसफ़र कर सकते हो। पहला ट्रांसफ़र बी टू आर में कर सकते हो, दूसरा ट्रांसफ़र पेपो पहला ट्रांसफ़र बी टू आर में करना अनिवार्य है दोस्तों, आप बी टू आर में कर सकते हो। पहला होने के बाद में आप दूसरे, जैसे कि ट्रांसफ़र पेपल, जो भी इंडिया के बाहर वाले हैं, जहाँ पर बैंक अकाउंट वगैरह नहीं, जहाँ पर पेपल चलता है, वहाँ पर आप पेपल से भी यूज़ कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, और आप बैंक में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये इसका ऑप्शन है दोस्तों। और आपने ट्रांसफ़र किया हुआ अमाउंट कैसे दिखाई देता है, आपने अगर बी टू आर में ट्रांसफ़र किया हो दोस्तों तो इस प्रकार से दिखाई देगा वो, जैसे कि मैंने किया इस प्रकार से दिखाई देगा दोस्तों। आप अगर इसको अगर अकाउंट में ट्रांसफ़र करते हो तो दोस्तों अकाउंट में किस प्रकार पेड वॉलेट में, पेड वॉलेट से दिखाई देगा कि आपने अकाउंट में किस प्रकार से ट्रांसफ़र होता है दोस्तों, इस प्रकार से ट्रांसफ़र होता है। जिसके बाद में दोस्तों माई टीम, आपकी टीम देखनी है, आपकी टीम कितने लोगों की है, तो दोस्तों यहाँ, यहाँ से आप माई टीम भी देख सकते हो। यहाँ सात लेवल की आप टीम देख सकते हो दोस्तों, ये मेरी टीम है। यहाँ से आप इस पर अगर प्लस पे अगर क्लिक करते हो फर्स्ट पे, तो दोस्तों यहाँ की आपकी पूरी की पूरी टीम दिखाई देंगी। बस दोस्तों यही था सोशल एडवर्ड की पूरी पूरी जानकारी। दोस्तों आपको भी सोशल एडवर्ड में ज्वाइन होना है और अच्छी इनकम करनी है तो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दिए दी गई है, उस पर आप क्लिक कीजिए और डायरेक्ट आपकी सोशल साइट खुलती है और वहां पर स्पॉन्सर आईडी डालिए eight four six three double zero seven nine four five. और दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों कमेंट में लिखकर जरूर पहुंचाइएगा कि वीडियो कैसे लगा है। और दोस्तों अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल देखिए वीडियो सुपर को आपने अगर सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो दोस्तों जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.